हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सब्जेक्ट एजुकेटर में। आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास सिक्स मैथ का चैप्टर टू होल नंबर का एक्सरसाइज 2.2। तो एक्सरसाइज 2.2 बनाने से पहले इसका बेसिस कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज 2.2 बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं एक्सरसाइज 2.2 में जो यूज़ हुआ वह टॉपिक, उसे पहले कवर करते हैं। तो इसमें एक्सरसाइज 2.2 में यूज़ हुआ है प्रॉपर्टीज़ ऑफ होल नंबर, जिसमें पढ़ना हम लोग का closure property, commutative property, associative property और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज समझने के बाद एक्सरसाइज 2.2 करेंगे। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं एनसीईआरटी में। देखिए ये रहा, तो हम लोग क्या क्या पढ़ना है। <clears throat> देखिए यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ ऑफ होल नंबर। तो सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ ऑफ होल नंबर में पढ़ना है हम लोग को क्लोजर प्रॉपर्टी, फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे आगे यहाँ पे कम्यूटेटिव, फिर यहाँ पे एसोसिएटिव, फिर इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव पढ़ेंगे। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे इस चैप्टर का सबसे पहला टॉपिक क्लोजर प्रॉपर्टी। तो इसको आप लोग एनसीईआरटी से भी समझ सकते हैं, मगर यहाँ पे थोड़ा कॉम्प्लेक्स लिखा रहता है, तो इसको चलिए हम लोग लिख के समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, whole numbers are closed under addition and also under multiplication. तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो एडिशन और मल्टीप्लिकेशन है क्लोज नंबर है, क्लोज अंडर है। तो यहाँ पे इसको समझते हैं क्या लिखा हुआ है, इसको समझते हैं कि क्लोजर प्रॉपर्टी क्या है। तो चलिए इसे लिख के समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्लोजर प्रॉपर्टी, अब देखिए सबसे पहले इसको हम लोग एडिशन फॉर्म में समझेंगे। यहाँ पे देखिए <clears throat> क्लोजर, अब देखिए यहाँ पे क्या लिखें, closure, closure property on addition of, on addition. तो क्लोजर प्रॉपर्टी ऑन एडिशन पहले समझेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन समझेंगे। देखिए यहाँ पे एडिशन, अब देखिए यहाँ पे देखिए समझते हैं जीरो प्लस टू, जब भी हम लोग जीरो प्लस टू करेंगे तो यहाँ पे हम लोग कितना आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा। मतलब कोई भी दो नंबर, चार नंबर, जितना भी नंबर है उसको ऐड करने पे हम लोग का होल नंबर आना चाहिए। तो ये हम लोग का close to, closed on addition हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोग किसी को प्लस करेंगे, one plus three equal to four, तो ये हम लोग का आ गया, क्या आ गया, होल नंबर। जीरो से लेके वन टू थ्री फोर लेके अनगिनत, मतलब अन, तो वहाँ तक हम लोग का होता है होल नंबर। तो जब भी हम लोग ऐड करेंगे तो यहाँ पे देखिए five plus six equal to eleven, तो ये भी हम लोग का होल नंबर है। तो पहला यहाँ पे हम लोग का हो गया, इसको हम लोग क्या लिखेंगे, whole number are, whole number are close to addition, closed on addition. तो यही हम लोग का बोल रहा है पहला वाला एडिशन। तो यहाँ पे हम लोग का हो गया। अब यहाँ पे क्या बोला था कि यहाँ पे बुक में यहाँ से पता, पता चल गया कि क्लोज्ड अंडर एडिशन, किसी भी नंबर को ऐड करने पे दो नंबर या तीन नंबर, उसको यहाँ हरदम वहाँ उसका रिजल्ट हम लोग का होल नंबर आता है। अब देखिए यहाँ पे एंड आल्सो अंडर मल्टीप्लिकेशन। अब देखिए यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन, तो उसको देख लेते हैं। अब यहाँ पे हम लोग का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्लोजर प्रॉपर्टी ऑन मल्टीप्लिकेशन लिख लीजिएगा, मल्टीप्लिकेशन। चलिए इसको देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम लोग किसी जीरो इंटू टू, तो जब भी हम लोग करेंगे जीरो इंटू तो जीरो आ गया, तो जीरो एक होल नंबर है, तो यहाँ से ये भी हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे वन इंटू फोर कितना आ जाएगा, फोर, और यहाँ पे देखिए हम लोग का फाइव इंटू वन, तो ये हम लोग का आ जाएगा कितना, फाइव। तो देखिए जब भी हम लोग कर रहे हैं मल्टीप्लिकेशन तो यहाँ पे हम लोग का होल नंबर आ रहा है, तो यहाँ से भी पता चल गया कि whole number are closed on, closed, whole number are closed on multiplication. तो यहाँ से हम लोग का पता चल गया क्लोजर प्रॉपर्टी। अब देखिए यहाँ पे हम लोग को लग रहा होगा यहाँ पे सबसे, अ, सब्ट्रैक्शन और डिवीजन क्यों नहीं है, तो उसको भी हम लोग देख लेते हैं क्यों नहीं है यहाँ पे हम लोग का सब्ट्रैक्शन और डिवीजन। तो ये दोनों हम लोग क्लोज्ड ऑन मल्टीप्लिकेशन हो गया और क्लोज्ड ऑन एडिशन हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं, यहाँ से ये भी आप लोग समझ सकते हैं क्यों क्लोज सब्ट्रैक्शन और, अ, डिवीजन क्यों हम लोग का क्लोज ऑन, अ, अ, प्रॉपर्टी नहीं है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का, अब देखिए यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करते हैं, सब्ट्रैक्शन, और इधर करेंगे हम लोग मल्टीप्लिक, अ, ये डिवीजन, डिवीजन। अब देखिए यहाँ पे फाइव माइनस जीरो, तो यहाँ पे हम लोग का फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जीरो माइनस फाइव तो कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पे जीरो माइनस फाइव तो हो गया जाएगा यहाँ पे माइनस फाइव, तो ये हम लोग का माइनस फाइव जब भी निगेटिव में आता है तो ये हम लोग का कभी भी होल नंबर नहीं रहता है, तो ये हम लोग का होल नंबर नहीं होगा। तो यहाँ से हम लोग को पता चल गया कि कोई भी दो नंबर को, अ, रेयरली, मतलब वहाँ पे हम लोग का होल नंबर आना चाहिए हर कंडीशन में, मगर यहाँ पे हम लोग का होल नंबर नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पे वन माइनस थ्री को घटाएंगे तो कितना माइनस टू आ जाएगा, तो ये भी हम लोग का होल नंबर नहीं है। अब देखिए यहाँ पे थ्री माइनस वन को घटाएंगे तो टू आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हर कंडीशन में हम लोग का होल नंबर आना चाहिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, not closed, not closed on subtraction. तो यहाँ से पता चल गया क्यों हम लोग का क्लोज नहीं है। इसी का यहाँ पे क्लोजर प्रॉपर्टी में लिखा हुआ है कि क्लोज्ड है एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में। अब डिवीजन भी समझ लेते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ पे टू बाई वन, अब देखिए यहाँ पे डिवीजन हम लोग का है। अब टू बाई वन को हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा टू, तो ये हम लोग का होल नंबर है। अब मान लीजिए यहाँ पे वन बाई टू को हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पे वन बाई टू को करेंगे तो ये हम लोग का डिवाइड नेगेटिव, मतलब ये नेगेटिव में आ जाएगा, मतलब ये होल नंबर हम लोग का हो जाएगा पॉइंट में, तो ये हम लोग का पॉइंट में आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव, तो ये हम लोग का होल नंबर नहीं है, जीरो पॉइंट फाइव हम लोग का होल नंबर नहीं है। अब यहाँ पे देखिए जीरो बाई टू, अब जब भी जीरो बाई टू को करेंगे तो यहाँ पे हम लोग को हमेशा हम लोग का जीरो आता है, तो ये हम लोग का होल नंबर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक नया केस हम लोग का बुक में भी एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ध्यान से इसको देखिए यहाँ पे। अब देखिए टू बाई जीरो को हम लोग जब भी डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये कभी भी नहीं आएगा क्योंकि ये अन, अनडिफाइंड है। तो यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा, एनसीईआरटी बुक में भी नहीं है, इसका टॉपिक है डिवीजन बाई जीरो है। देखिए यहाँ पे दिखा लेते हैं, division by zero is undefined, undefined. तो इसको देखिए यहाँ पे बुक में भी दिया हुआ है पूरा, इसमें देखिए यहाँ पे जब भी हम लोग टू बाई जीरो को हम लोग डिवाइड करते हैं तो ये हम लोग का क्या हो जाएगा, division by zero is undefined. यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हम लोग का बुक है, देखिए यहाँ पे क्लोजर प्रॉपर्टी के बाद ही हम लोग का दिया हुआ है डिवीजन बाई जीरो, इस पर पूरा टॉपिक है एनसीईआरटी में, तो वही कंडीशन है यहाँ पे। देखिए डिवीजन बाय, तो यही चीज़ हम लोग का है। देखिए जब भी हम लोग टू बाई जीरो को जब भी डिवाइड करते हैं टू बाई जीरो को, तो हम लोग का कभी ये अनडिफाइंड हो जाता है, तो ये हम लोग कभी हम लोग का डिवीजन करने पे तो यहाँ पे आ जाएगा। फिर देखिए यहाँ पे होल नंबर आ रहा है, हर एक कंडीशन में तो नहीं आ रहा है होल नंबर, यहाँ पे नॉट क्लोज्ड ऑन, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा आप लोग नॉट क्लोज्ड ऑन सब्सट्रैक्शन, यहाँ पे सॉरी डिवीजन, यहाँ पे आप लोग लिख लीजिएगा डिवीजन। अब देखिए यहाँ पे हम लोग ये समझ गए क्लोजर प्रॉपर्टी। अब इसी तरीका से कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी समझेंगे, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी समझेंगे और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी समझेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे समझते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे हम लोग का दूसरा है, क्या था दूसरा हम लोग का, आ, हाँ देख लेते हैं थोड़ा सा। अब यहाँ पे हम लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, तो सब इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको ध्यान देने का प्रॉपर्टी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब ज़्यादा हम लिखेंगे नहीं, आप लोग को समझ में आने लगेगा। देखिए यहाँ पे बिल्कुल वही पहले चेक करेंगे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब यहाँ पे देखिए कम्यूटेटिव बुक में देख लेते हैं पहले एनसीईआरटी में, तो यहाँ पे एनसीईआरटी में देख लेते हैं जी। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है commutative of addition and multiplication. अब देखिए यहाँ पे समझ लीजिए addition and multi of addition and multiplication. तो चलिए इसे समझते हैं। तो यहाँ पे एनसीईआरटी में कुछ बहुत सारा वर्ड में लिखा हुआ है आप लोग को, आ, तो यहाँ पे आप लोग को थोड़ा समझने में आप लोग को दिक्कत आ सके, तो यहाँ पे हम लोग समझते हैं इजी फॉर्म में। अब यहाँ पे देखिए हम लोग का एडिशन फॉर्म में देखते हैं, एडिशन एडिशन। अब यहाँ पे देखिए addition on addition for whole number, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जीरो प्लस टू। अब जब भी हम लोग का यहाँ जीरो प्लस टू करेंगे तो कितना आ जाएगा टू।
और यहाँ जीरो प्लस टू और टू प्लस जीरो करेंगे तो बात बराबर है वो टू हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जीरो प्लस टू करेंगे या मान लीजिए टू प्लस जीरो करेंगे तो इसका सॉल्यूशन हम लोग का टू ही आएगा। इसी तरीक़ा से यहाँ पे थ्री प्लस एट और एट प्लस थ्री कितना आ जाएगा यहाँ पे हम लोग का इलेवन। थ्री प्लस एट करेंगे तो इलेवन आएगा और एट प्लस थ्री भी करेंगे तो इलेवन आएगा। तो यहाँ से क्या हो गया हम लोग का, whole numbers are commutative on whole number, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिख लेते हैं, whole number are
शाम में हम चार बजे के बाद हम थोड़ा सा संपर्क करते हैं तब आपको बताएंगे।
commutative on addition.
हाँ, हम चार बजे कल बताते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या बोला था, दूसरा क्या बोला था, मल्टीप्लिकेशन। देखिए यहाँ पे बुक में एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन।
आप वहाँ पर आ जाइए या जहाँ बोलिएगा हम वहाँ पर बात करेंगे। अगर
अब यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है,
समझौता कर लीजिए, वहाँ पर अगर बुलाएंगे तो आप चल आइएगा, नहीं कुछ करेगा, हम रहेंगे तो कुछ नहीं करेगा।
मल्टीप्लिकेशन।
बात हो गया दरोगा के साथ, अगर बातचीत बन गया, तब आपको बुलाएंगे तो आप तुरंत चलिएगा।
अब देखिए यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में देखिए, अब कोई भी नंबर को हम लोग, अ, जीरो इंटू टू करें और टू इंटू जीरो करें, यहाँ पे और लिख देते हैं और टू इंटू जीरो करें तो बात हम लोग का क्या आएगा, जीरो ही आएगा। तो यहाँ पर भी हम लोग का फोर इंटू थ्री करें या थ्री इंटू फोर करें, बात तो हम लोग का ट्वेल्व ही आएगा। तो यहाँ पर भी हो गया कि commutative on addition, sorry multiplication. तो यहाँ पर भी हम लोग का, अ, कम्यूटेटिव ऑन मल्टीप्लिकेशन। अब देखिए यहाँ पे क्यों हम लोग का नहीं हुआ सब्ट्रैक्शन और डिवीज़न, तो यहाँ पे वो भी देख लेते हैं, क्लियर हो जाए आप लोग को। तो यहाँ पे सब्ट्रैक्शन देख लेते हैं, सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन हम लोग का हो गया कितना, five minus zero, five minus zero equal to five. तो यहाँ पे फाइव माइनस जीरो करें फाइव आ जाएगा, बट हम लोग का जीरो माइनस फाइव करेंगे तो माइनस फाइव आएगा, जो हम लोग का होल नंबर है। तो ये कभी हम लोग का सब्ट्रैक्शन में नहीं होगा। तो यहाँ पे लिख लीजिएगा not commutative, not commutative on, ये कम्यूटेटिव का लिख दिया है डायरेक्ट सी करके, ऑन सब्ट्रैक्शन। तो इस तरीका से यहाँ पे हम लोग का पता चल गया। अब यहाँ पे हम लोग डिवीजन का भी पता कर लेते हैं। तो यहाँ पे डिवीजन का देखिए, यहाँ पे सिंपल सा डिवीजन। अब देखिए यहाँ पे टू बाई वन को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे टू आ जाएगा, बट वन बाई टू को करेंगे तो ये हम लोग का जीरो पॉइंट फाइव होगा, जो होल नंबर नहीं है। तो यहाँ पे नॉट कम्यूटेटिव ऑन डिवीजन। तो यहाँ से पता चल गया हम लोग का कि एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में ही रहेगा, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब आते हैं हम लोग कौन सा प्रॉपर्टी में, अब आते हैं हम लोग देखिए यहाँ पे तीसरा कौन सा प्रॉपर्टी है, देखिए यहाँ पे तीसरा हम लोग का है associative of addition and multiplication. तो यहाँ पे समझ लीजिए एसोसिएटिव है addition and multiplication of addition. तो यहाँ पे चेक करेंगे एडिशन और मल्टीप्लिकेशन, इसको हम लोग पेज ही पलट लेते हैं। एसोसिएटिव, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी तीसरा हम लोग का है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अब देखिए यहाँ पे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को देखिए, यहाँ पे इसका फॉर्मेट भी है, उसका फॉर्मेट पहले देख लेते हैं। तो इसका फॉर्मेट है, देखिए यहाँ पे इन शॉर्ट एसोसिएटिव का, इन शॉर्ट देखते हैं हम लोग, इन शॉर्ट। तो इसको पहले हम लोग यहाँ पे फॉर्मेट समझ लेते हैं। देखिए A B C, A B C, if A B C are, are any two whole number, two whole number, whole number, then A plus B, A plus B plus C equal to A plus B plus C. तो ये हम लोग का फॉर्मेट है एडिशन का, और ये हम लोग का फॉर्मेट है A into C, A into B into C equal to A into B into C. ये हम लोग का फॉर्मेट है। अब यहाँ पे एडिशन मल्टीप्लिकेशन चेक करते हैं। एडिशन देखिए यहाँ पे हम लोग का जीरो प्लस, देखिए ये वाला फॉर्मेट में, अब देखिए यहाँ पे zero plus two plus three करें इक्वल टू, या जीरो प्लस टू प्लस थ्री करें तो इसका रिजल्ट हम लोग का बरा-, बा-, अ, बराबर आएगा। तो यहाँ पे हम लोग का इसका रिजल्ट दोनों का फाइव आएगा, तो एडिशन में यहाँ हो गया। अब एक और चेक कर लेते हैं एग्जाम्पल हम लोग का प्लस टू प्लस थ्री है इक्वल टू सिक्स आ रहा है, इसको जोड़ने पे हम लोग का सिक्स आ रहा है, और इसको भी हम लोग one plus two bracket plus three इसको भी करने पे सिक्स आ रहा है। तो ये हम लोग का पता चल गया कि एसोसिएटिव ऑन एडिशन है, एसोसिएटिव ऑन एडिशन। अब इस तर-, इसी तरीका से हम लोग मल्टीप्लिकेशन वाला चेक करते हैं। अब मल्टीप्लिकेशन का ये एडिशन का था और ये मल्टीप्लिकेशन का फॉर्मेट था, तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का भी सेम चेक करते हैं।
अब देखिए यहाँ पे जीरो मल्टीप्लिकेशन का मल्टीप्लिकेशन, अब देखिए यहाँ पे zero into two into three करेंगे तो यहाँ पे इसका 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 वैल्यू जीरो ही आएगा, और जीरो इंटू टू इंटू थ्री करेंगे तो कोई भी नंबर से जीरो इंटू होता है तो जीरो ही हो जाता है, तो इसका भी वैल्यू जीरो आएगा। तो ये हम लोग का होता है एसोसिएटिव मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ से भी पता चल गया कि ये हम लोग का क्या है, एसोसिएटिव, एसोसिएट, एसोसिएटिव या एसोसिएशन, यहाँ पे टिप लगा दी, ऑन मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन, यहाँ से पता चल गया। अब यहाँ पे हम लोग सब्ट्रैक्शन और डिवीजन भी देख लेते हैं। अब ये दोनों तो हो गया, अब मगर सब्ट्रैक्शन और एडिशन क्यों नहीं रहता है, तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं सब्ट्रैक्शन और डिवीजन का होल नंबर आना चाहिए, हर एक कंडीशन में हम लोग को होल नंबर आना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग सब्ट्रैक्शन में देखिए, यहाँ पे ten minus two minus one equal to nine, but ten minus two minus one ये हम लोग का आता है सेवन। देखिए यहाँ पे हम लोग इसको घटाने पे हम लोग का नाइन आया, बट इसको करने पे हम लोग का सेवन आया, मतलब होल नंबर बिल्कुल इक्वल नहीं है ना, और तो ये हम लोग का हो जाएगा नॉट एसोसिएटिव। तो ये हम लोग का एसोसिएटिव। अब यहाँ पे हम लोग डिवीजन का एग्जांपल देख लेते हैं, sixteen divided by four divided by two bracket, तो इसका आ रहा है eight, but sixteen divided by four divide two आ रहा है, इसका हम लोग आ रहा है टू आ रहा है। तो ये हम लोग का देखिए अलग अलग आ रहा है, तो ये दोनों हम लोग का नॉट हो जाएगा, नॉट एसोसिएटिव दोनों हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग एसोसिएटिव भी हो गया। अब लास्ट प्रॉपर्टी देख लेते हैं जो डिस्ट्रीब्यूटिव है। हाँ, अब देखिए यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव हम लोग देख लेते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे हम लोग तेजी से इसको खींच लेंगे। तो इसका फॉर्मेट क्या है हम लोग का, एडिशन का फॉर्मेट है क्या है, A into B plus C equal to A into B plus A into C. तो इसका फॉर्मेट ये है। और मल्टीप्लिकेशन का क्या फॉर्मेट है, अब यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव हम लोग देखें नहीं बुक में, देखिए यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव, अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, distributive of multiplication over addition. तो यहाँ पे distributivity of multiplication over addition, तो चलिए इसे समझते हैं क्या कह रहे हैं। तो यहाँ पे एडिशन का ही लिखे हैं फॉर्मेट। अब देखिए यहाँ पे चेक करना है एडिटिव, अब इसका एडिटिव आइडेंटिटी देखते हैं, एडिटिव आइडेंटिटी। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे a प्लस जीरो करेंगे तो बात बराबर हो जाएगा a का, और यहाँ पे जीरो प्लस ए भी करेंगे तो बात बराबर हो जाएगा ए का। तो यहाँ से हम लोग का पता चल गया। एग्जाम्पल देख लेते हैं, एग्जाम्पल टू प्लस जीरो को ऐड करेंगे टू हो जाएगा, जीरो प्लस थ्री को ऐड करेंगे तो यहाँ पे सब होल नंबर आ रहा है थ्री हो जाएगा, फाइव प्लस जीरो को करेंगे तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा। तो यहाँ से पता चल गया एडिटेटिव। अब यहाँ पे देखिए मल्टीप्लिकेट, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। अब देखिए यहाँ पे a into one equal to A आ जाता है और वन इंटू ए करने पे भी ए आ जाता है। तो यहाँ पे हम लोग का यहाँ पे देखिए वन इंटू वन किए तो वन आ गया, फाइव इंटू वन किए तो यहाँ पे फाइव आ गया, और सिक्स इंटू वन किए तो ये भी हम लोग का सिक्स आ गया, जो हम लोग का ये है आ, होल नंबर है। अब देखिए यहाँ पे मल्टीप्लिकेस ये आइडेंटिटी हो गया। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे टॉपिक कवर हुआ हम लोग का डिस्ट्रीब्यूटिव का। तो देखिए यहाँ पे हम लोग का डिस्ट्रीब्यूटिव का, तो ये हम लोग का देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव का तो यहाँ पे हम लोग खत्म हो गया। अब देखिए यहाँ पे आइडेंटिटी हम लोग जो पढ़े अभी वो क्या है हम लोग का identity of addition and multiplication यहाँ पे पढ़े हैं। तो बिल्कुल डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी वही था, एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी यहाँ पे हम लोग का टॉपिक कवर हो गया। देखिए यहाँ पे अब आते हैं हम लोग सिंपल एक्सरसाइज 2.2 में। अब देखिए यहाँ क्या बोल रहा है, find the sum by suitable rearrangement. तो यहाँ पे हम लोग को सुटेबल रीअरेंजमेंट से फाइंड करना है। तो चलिए इसे बनाते हैं। क्या बोल रहा है यहाँ पे, एक्सरसाइज 2.2, तो पहला नंबर बनाएंगे सूटेबल रीअरेंजमेंट से, इसका सम फाइंड करना है। क्वेश्चन नंबर 1 का कौन सा है, ए नंबर क्या है, 837 प्लस 208 प्लस 363। तो यहाँ पे हम लोग का रीअरेंजमेंट, सूटेबल रीअरेंजमेंट मतलब इसको कैसे हम लोग इजी हो जाए एडिशन करने पे, उसको जोड़ने में कितना रीअरेंज मतलब अरेंज करके अच्छा सा लिख लिख के देखिए यहाँ पे समझते हैं, करके से यहाँ पे समझते हैं। अब देखिए यहाँ पे जैसे जैसे क्वेश्चन बनेगा आप लोग क्लियर होते जाएगा। 837, अब देखिए जो हम लोग का आ, बड़ा बड़ा डिजिट है इसको सबसे पहले अरेंज कर लेते हैं। 837 प्लस 363, जिसमें हम लोग आसानी होगा, ब्रैकेट प्लस 208। तो सबसे पहले हम लोग इस दोनों को ऐड करेंगे, जितना आएगा फिर उसका 208 से ऐड कर देंगे तो हम लोग का इजी हो जाएगा, सूटेबल रीअरेंजमेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसको ऐड करने पे आ गया हम लोग का 1200 प्लस 208। अब देखिए टू ट्वेल्व हंड्रेड आया प्लस 208, तो हम लोग का अरेंज हो गया कितना, 1408, 1408, ये हो गया हम लोग का। अब देखिए यहाँ पे ए हो गया, बी नंबर देखते हैं। बी में हम लोग का क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 4 डिजिट है तो इसको अरेंज करेंगे। देखिए यहाँ पे, हाँ, तो nine six two plus four five three plus one five three eight plus six four seven, तो इसको हम लोग अरेंज करना है। तो यहाँ पे हम लोग सूटेबल देखेंगे तो पहले सबसे बड़ा बड़ा को हम लोग ब्रैकेट में कर लेंगे, उसके ऐड करेंगे। देखिए यहाँ पे 1962 प्लस, अब यहाँ पे सबसे बड़ा बड़ा डिजिट कौन सा था हम लोग का, बड़ा नंबर हम लोग का है 1538, इसको हम लोग एक ब्रैकेट में एडिशन करेंगे, फिर यहाँ पे एड प्लस, फिर यहाँ पे छोटा हम लोग का 453 प्लस कितना है 647, इसको हम लोग ऐड करेंगे। अब देखिए यहाँ पे ऐड करने पे कितना आ गया, 3500 प्लस 1100, 1100। तो यहाँ अब यहाँ पे हम लोग कितना आ गया, 4600 हम लोग आ गया आंसर। तो यहाँ पे इसी को बोलते हैं सूटेबल रीअरेंजमेंट, यहाँ पे सूटेबल रीअरेंजमेंट। अब इसी तरीका से हम लोग सेकंड वाला बनाएंगे। अब देखिए सेकंड वाला, find the product by suitable rearrangement. तो यहाँ पे A B C D E F G F तक है, तो यहाँ पे हम लोग सूटेबल रीअरेंजमेंट करेंगे। तो बहुत ही इजी है, बस यहाँ पे एडिशन सब्ट्रैक्शन करना है, थोड़ा ध्यान से करना है, रीअरेंज करके करना है। देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं सेकंड नंबर ए का देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन लिख लेते हैं।
क्वेश्चन टू का ए क्या है, two into one seven six eight into fifty. अब देखिए यहाँ पे इसको अरेंज कर लेते हैं, आ, इसको अरेंज करके लिए बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, टू इंटू टू इंटू, अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले टू, पहले इजी, इजी करना है, मतलब इजी सॉल्यूशन करना है, सुटेबल रीअरेंजमेंट करना है। पहले टू इंटू फिफ्टी करेंगे तो यहाँ पे हम लोग कितना आ जाएगा, इसका हम लोग का सॉल्यूशन हंड्रेड आ जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग वन सेवन सिक्स एट को हम लोग यहाँ पे इंटू कर देंगे, तो यहाँ पे hundred into one seven six eight, तो यहाँ पे हम लोग का आ जाएगा। देखिए यहाँ पे इजी हो जाता है इंटू करना, तो वन सेवन सिक्स एट और बाद में यहाँ दो जीरो लगा दीजिए, तो यहाँ पे हम लोग का टू का ए हो गया। अब इसी तरीका से हम लोग का क्वेश्चन नंबर टू का बी कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे टू का बी, टू का बी को क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे हम लोग का four into one hundred sixty six into twenty five, four into one hundred sixty six into twenty five. अब इसको हम लोग अरेंज करते हैं, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम लोग ट्वेंटी फाइव फोर कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए four into twenty five into one hundred sixty six, तो ये हम लोग का हो जाएगा कितना, हंड्रेड इंटू वन हंड्रेड सिक्सटी सिक्स, तो यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा कितना, हाँ तो यहाँ पे हो गया इतना सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। हम्म, अब देखिए इसी तरीका से हम लोग अरेंज करना है। तो यहाँ पे काफ़ी सारा क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे आप लोग बना सकते हैं सी डी ई एफ। अब देखिए उसी तरीका से find the value of following ये भी है, तो इसको देखिए इसका हम लोग सॉल्यूशन पहले से लिख के लिख लेते तो अच्छा रहता, तो आप लोग को इजी समझने में लगता। तो यहाँ पे मैं वही किया है, इसका मैं सॉल्यूशन लिख लिया है, लिख लिए हैं। अब इसको ईजी फॉर्म में आप लोग समझ लीजिए। अब देखिए सी नंबर क्या था, eight into two hundred twenty, two hundred ninety one into one twenty five. तो यहाँ पे देखिए एट इंटू वन ट्वेंटी फाइव को इंटू करेंगे, फिर इंटू टू नाइन्टी वन, तो इसको करेंगे तो थाउजेंड आ जाएगा इंटू टू हंड्रेड नाइन्टी वन। अब यहाँ पे इजी हो गया इसको काउंटिंग करना, तो यहाँ पे आ गया कितना, इतना आ गया। फिर इसी तरीका से देखिए बी वाला six hundred twenty five into two seventy nine into sixteen, तो इसको हम लोग यहाँ पे six two five into sixteen, पहले हम लोग इंटू करेंगे, इजी हो जाता है। अब अब इंटू टू सेवेंटी नाइन, तो इस तरीका से हम लोग का आंसर आ गया। तो इसी तरीका से ई नंबर भी आप लोग देख लीजिए, एफ नंबर भी देख लीजिए, आप लोग को क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अब देखिए थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे देखिए, find the val-, find the value of the following. तो यहाँ पे फाइंड द वैल्यू फाइंड करना है। अब देखिए यहाँ पे टू नाइन्टी सेवन इंटू, यहाँ पे आप लोग समझ, समझाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोग बनाते हैं थ्री का ए बनाते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री का ए, थ्री का ए हम लोग का two ninety seven into seventeen plus two ninety seven into three, तो ये हम लोग का है। तो इसको अरेंज करते हैं। हाँ, अब देखिए यहाँ पे इसको हम लोग अरेंज करते हैं। अब देखिए यहाँ पे 297 को कॉमन ले लेते हैं, 297 को यहाँ पे हम लोग कॉमन ले लिए, इंटू कॉमन यहाँ पे 17 प्लस थ्री, तो कितना इजी होगा यहाँ पे। नहीं तो यहाँ पे हम लोग को पहले 297 इंटू सेवनटीन को इंटू करना पड़ेगा, बहुत बड़ा होता था, फिर प्लस करना, फिर यहाँ पे 297 इंटू थ्री को करना पड़ता। मैं यहाँ पे देखिए रीअरेंज करके, सुटेबल करके, सुटेबल रीअरेंजमेंट करके हम लोग यहाँ पे ईजी कर लिए। अब देखिए 297 इंटू सेवनटीन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, 20। अब इसको तो ईजी कर ही सकते हैं, यहाँ पे five, five thousand nine hundred forty हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी है। इसी तरीके से देख लीजिए यहाँ पे थ्री का बी भी देख लीजिए। इसी तरीका से यहाँ पे हम लोग कॉमन ले लिए, इसको कॉमन ले लिए, जब भी सेम नंबर हो तो एक को कॉमन ले लीजिए, into nineteen divide by two, divide I think, sorry ये प्लस है, डिवाइड नहीं है, प्लस है। तो इसी तरीका से यहाँ पे बी सी डी है, तो इसी तरीका से आप लोग देख लीजिए, बिल्कुल सेम तरीका सेम प्रोसेस है। यहाँ पर भी हम लोग कॉमन ले लिए। अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं, तो यहाँ पे हम लोग कुछ इसी तरीका से सेम प्रोसेस है। अब आते हैं हम लोग देखिए फोर नंबर। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, find the product using, uh, using suitable properties. तो यहाँ पर भी हम लोग का सुटेबल प्रॉपर्टीज बोल रहा है, बिल्कुल वही प्रोसेस है। देखिए यहाँ पे कितना इजी से हो गया है। क्वेश्चन नंबर फोर का बनाते हैं ए नंबर। तो यहाँ पे हम लोग, अ, फोर का ए है कितना है, seven thirty eight into one hundred three है। इसको हम लोग इंटू करते हैं तो कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पे इसको हम लोग अरेंज करते हैं। अब देखिए सेवन थ्री एट को हम लोग यहाँ पर हंड्रेड को तोड़ सकते हैं इंटू हंड्रेड को क्या ऐसे तोड़ सकते हैं, हंड्रेड प्लस थ्री, तो इसका हंड्रेड प्लस थ्री करता है वन हंड्रेड थ्री, तो इसको हम लोग एक्सपैंड कर दिए। इसको एक्सपैंड करने पे हम लोग का कितना, अब यहाँ पे हम लोग देखिए, अब दोनों को इंटू कर देते हैं, इस दोनों को, तो seven three eight into hundred plus seven three eight into three. तो यहाँ पे देखिए तोड़ने पे कितना इजी हो गया। यहाँ पे हम लोग का seven three eight zero zero हो गया, प्लस इसमें हम लोग का आ, कैलकुलेशन में इजी हो जाता है, गलत होने का चांस बिल्कुल फाइव परसेंट हो जाता है, मतलब बहुत ही कम हो जाता है। इसको यहाँ पर two hundred fourteen, two thousand two hundred fourteen आ गया। अब इस तरीका से seventy six thousand zero hundred fourteen आ गया। तो ये हम लोग का हो गया कितना इजी सुटेबल रीअरेंजमेंट है प्रोडक्ट का।
अब उसी तरीका से सब क्वेश्चन है, देख लीजिए यहाँ पे। आ, हाँ, 854 इंटू 102 है। फिर इसी तरीका से यहाँ पर हम समझ लेते हैं 4 नंबर भी। तो बिल्कुल वही चीज़ किया है, 102 को तोड़ एक्सपैंड कर दिया है, फिर यहाँ पे 1008 को एक्सपैंड कर दिया है, फिर यहाँ पे वन हंड्रेड, 1005 को कर दिया है एक्सपैंड। तो इस तरीके से हम लोग सॉल्यूशन निकाल लिए हैं सबका। अब देखिए 5 नंबर आते हैं। 5 नंबर थोड़ा वर्ड प्रॉब्लम है, पहले देख लेते हैं 5 नंबर को हम लोग। अब देखिए यहाँ पे है एक taxi driver filled his car petrol tank with 40 litres. तो यहाँ पे एक टैक्सी ड्राइवर है, तो यहाँ पे सबसे पहले वर्ड प्रॉब्लम जो जो गिवन होता है उसे पहले लिखना होता है। तो यहाँ पे क्या कहता है देखिए, यहाँ पे एक जो टैक्सी ड्राइवर है फील्ड करता, अ, भरता है कार पे, पेट्रोल कार में के पे, अ, सॉरी यहाँ पे समझते हैं फिर से। एक टैक्सी ड्राइवर जो फिल करता है पेट्रोल को कार में tank 40 litres of petrol on Monday. तो मंडे के दिन यहाँ पे 40 लीटर्स पेट्रोल भरता है। तो सबसे पहले उसको हम लोग गिवन करके लिख लेंगे। अ, क्वेश्चन नंबर 5। अब देखिए यहाँ पे पहला को-, क्या बोला था, यहाँ पे हम लोग एक एक करके लिखते हैं। पेट्रोल फील्ड ऑन मंडे भरा गया, कितना भरा गया, 40 लीटर। अब दूसरा सेंटेंस पढ़ते हैं हम लोग। तो जैसे जैसे हम लोगों को गिवन होता है इसका ट्रिक होता है और उसे लिखना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे, अ, नेक्स्ट डे मतलब ट्यूसडे को ही filled tank with 50 litres of petrol. तो यहाँ पे हम लोग को क्या पता चल गया कि दूसरा दिन हम लोग का क्या करता है, petrol filled on next day. Next day हम लोग का कितना होता है, 50 लीटर। तो यहाँ से हम लोग को पता चल गया। अब क्या बोल रहा है देखिए यहाँ पे, if the petrol cost 44 per litre how much did he spend, spend in all on petrol. तो एक लीटर का हम लोग का 44 होता है, एक लीटर का कॉस्ट 44 रुपीज होता है। तो यहाँ पे पूरा पेट्रोल का कितना दाम होगा ऑल ऑन पेट्रोल, तो स्पेंड कितना होगा। तो यहाँ पे बिल्कुल इजी है, तो चलिए आप बनाते हैं। तो तीनों चीज़ पता चल गई यहाँ पे हम लोग का टोटल पेट्रोल फील्ड। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले पेट्रोल, पेट्रोल फील्ड कितना हुआ, तो यहाँ पे हम लोग का टोटल पेट्रोल फिल्ड कितना हुआ, forty plus fifty plus forty, तो 90 लीटर हम लोग का हुआ। और हम लोग का कितना है एक कोस्ट का, cost of 1 litre, cost of 1 litre हम लोग का है कितना, 44 रुपीज़ है। तो यहाँ पे हम लोग का कॉस्ट ऑफ 90 लीटर कितना हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ 90 लीटर हम लोग का हो जाएगा nine forty four into ninety. अब देखिए इसको हम लोग सेम प्रोसेस रीअरेंजमेंट से, अ, ये करेंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 44 इंटू 100 माइनस 90। इसका हम लोग सुटेबल रीअरेंजमेंट से कर रहे हैं क्योंकि इस चैप्टर में वही यूज़ करना है। 44 इंटू 100 माइनस 44 इंटू 10, तो यहाँ पे हम लोग कितना आ जाएगा 4400 माइनस 440। तो यहाँ पे टोटल रुपीज़ आ गया कितना, 3960। तो ये हम लोग का हो गया टोटल कॉस्ट, टोटल पेट्रोल का पैसा हम लोग का हो गया इतना। तो यहाँ पे 5 नंबर भी हो गया। अब 6 नंबर देखिए यहाँ पे बिल्कुल सेम है, लगता तो है। अब देखिए a vendor supplies 32 litres of, अब देखिए यहाँ पे वेंडर जो होता है दुकानदार सप्लाई करता है 32 litres of milk in to a hotel. अब देखिए 32, अ, वेंडर जो होता है 32 लीटर्स मिल्क पहुंचाता है hotel in the morning and 68 litres of milk in the evening. अब मो-, एक ही दिन में मॉर्निंग में और शाम में हम लोग का 68 लीटर देता है। If the milk cost 45 per litre, how much money do you vendor per day. तो वही चीज़ है, बस यहाँ पे नेक्स्ट डे के अलावा एक ही दिन कर दिया है। अब यहाँ पे हम लोग बनाएंगे क्वेश्चन 6। तो फिर से यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं कितना, supply of milk in morning, morning. तो यहाँ पे सप्लाई ऑफ मिल्क हम लोग का इन मॉर्निंग हम लोग कितना हो गया 32 लीटर, और सप्लाई ऑफ मिल्क हम लोग का कितना हो गया, supply of milk in evening 68 litre. और यहाँ पे टोटल सप्लाई कितना हुआ, टोटल सप्लाई कितना हुआ 32 प्लस 68, तो कितना हो जाएगा हम लोग का, अ, 100 लीटर हो गया।
अब एक लीटर का आप लोगों को पता है, एक लीटर का कॉस्ट है, एक लीटर का कॉस्ट कितना है हम लोग का पंद्रह रुपया। तो हंड्रेड लीटर का कितना हो जाएगा, हंड्रेड लीटर का कितना हो जाएगा पंद्रह इंटू हंड्रेड। तो इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं सही। तो यहाँ पे हम लोग का आ जाएगा टोटल फिफ्टीन हंड्रेड। तो यहाँ पे लिख लीजिएगा cost of one litre milk इसको फिफ्टीन रुपीज़। तो हंड्रेड लीटर का cost of hundred litres milk हो जाएगा इतना। तो ये हम लोग का आ जाएगा। अब सेवन नंबर देखते हैं। अब यहाँ से हम लोग को पहचानना है मैच द फ्लोइंग। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का ये हम लोग का कौन सा प्रॉपर्टी में आता है अंडर डिवीजन। तो यहाँ पे हम लोग समझते हैं। तो four twenty five into one hundred sixty six equal to four twenty five into six plus thirty, thirty plus hundred. तो ये हम लोग का शायद हम लोग का आई थिंक यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग का ये हम लोग का आता है distributive of multiplication over addition में, जो हम लोग पढ़े थे। ये हम लोग का पहला का हम लोग का सी हो जाएगा। क्यों कैसे सी हो जाएगा देखिए यहाँ पे हम लोग दिखाते हैं। आई थिंक आप लोग को दिखाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव कहाँ गया, देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीका का लग रहा है ना आपको। आ, यहाँ पे देखिए तो कुछ इस तरीका का प्रॉपर्टी लग रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस है। तो ये हम लोग का distributive of multiplication over addition हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सेवन का और टू का देखिए, टू का कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, ये हम लोग कौन सा प्रॉपर्टी, ये हम लोग का सिंपली पता चल रहा है कॉम्यूटेटिव अंडर मल्टीप्लिकेशन है, जो अभी हम लोग पढ़े थे कुछ देर पहले। अब देखिए यहाँ पे हम लोग का ये कौन सा प्रॉपर्टी है, तो यहाँ पे हम लोग का ये सिंपल बी नंबर है कॉम्यूटेटिव अंडर एडिशन। ये हम लोग का मल्टीप्लिकेशन था क्योंकि मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई था, और ये हम लोग का सिंपल एडिशन है कॉम्यूटेटिव अंडर एडिशन। तो यहाँ से हम लोग को इस एक्सरसाइज खत्म हुआ। आई होप आप लोग को।